हरे कृष्णा। केशवा माधवा, हे कृष्णा मधुसूदना। कृष्ण का नाम स्वयं कृष्ण ही है। राजा पुरुषोत्तम प्रतिदिन कृष्ण की पूजा किया करते थे। कृष्ण की पूजा के बिना कोई कार्य आरंभ नहीं करते थे। सुबह उठ के सात बार हरि हरि कहते, महल के लिए प्रस्थान से पहले केशव, खाने से पहले गोविंदा और सोने से पहले माधव। इस प्रकार भगवान के नाम जप की माला पूरी करते थे। भगवान का कोई भी नाम जपने से हमारे कर्मों की शुद्धि होती है, परंतु कर्मों का फल तो अवश्य भोगना पड़ता है। भगवान का नाम हमें दुख सहने की शक्ति प्रदान करते हैं। राजा पुरुषोत्तम का भी कर्म भोग का समय आया। वो बीमार हो गए, फिर भी राजा कृष्ण का नाम जपते रहे। स्वास्थ्य काफ़ी बिगड़ गया। राजा कृष्ण कृष्ण पुकारते रहे। एक दिन स्वामी जी महल आए। राजा ने कहा, स्वामी, मुझसे अब ये पीड़ा सहन नहीं हो रही, मैं और नहीं जीना चाहता। स्वामी जी ने सहराते हुए कहा, तुमने दान किया? राजा बोला, जी स्वामी जी। स्वामी बोले, अब और मत करो, जितना अन्न का दान करते हो उससे आधा करो। लोग तुम्हें भूखे पेट श्राप देंगे और तुम श्राप से मृत्यु को प्राप्त हो जाओगे। राजा ने अपनी पीड़ा कम करने के लिए ऐसा ही किया। गरीबों ने भूखे पेट श्राप दिया। राजा की स्थिति बिगड़ती गई, परंतु उसने कृष्ण नाम नहीं छोड़ा। स्वामी जी बोले, अच्युतम, कृष्ण तुम्हें कैसे छोड़ेंगे अगर तुम उनको सदा पुकारते रहोगे? राजा कहता है, स्वामी जी, मैं आखिरी श्वास तक कृष्ण नाम नहीं छोड़ूँगा। मृत्यु से भी मुझे भय नहीं है। कृष्ण ने जब राजा पुरुषोत्तम का प्रेम और समर्पण देखा तो भगवान रीझ गए और उसको स्वस्थ कर दिया। हमें अपने बच्चों को कृष्ण, केशव, गोविंद कह के पुकारना चाहिए। ऐसा करने से हमारा जीवन कृष्णमय हो जाएगा। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।